विर्दी और विकास का अर्थ और महत्तु क्या होता है और इसमें अंतर क्या होते हैं इसके बारे में चर्चा करेंगे यह वीडियो जो है आपकी exam point of view से बहुत जादा important और helpful है चलिए start करते हैं देखे विर्दी का अर्थ होता है बढ़ना या फैलना इसके कोई चीच बढ़ती है फैलती उसको में विर्दी जो है कहते हैं और मनुसे के आंतरिक और वाय अंगों का बढ़ना ही क्या कहलाता है विर्दी जो है कहलाता है और विर्दी जो हमारी होती है न सारिक रशना और सा और देखिए वृदि का समय निश्चित होता है जैसे यह गर्माधान के लगबग दो सब्ता पश्चात ही प्रारंब होती है और 20 वर्स की उम्र के आसपास तक वृदि हमारी होती रहती है तिक हमलों को ध्यान में रखना है व्रिद्धि में जो बदला होता है ना हमारे व्रिद्धि में समानेता जो है सारिक वर रशनात्मक ही होती है और व्रिद्धि केवल परिपों को अवस्था तक ही सिमित रहती है जो कि विकास जो हमरा होता है जीवन परियंद चलता रहता है जिसको हम लोग क्या कहते हैं सारिक भी होता है, मानसिक भी होता है, व्यवहारिक भी होता है, तीनों परिवर्त निस्में होते हैं और वृदी हमारी एक कैसी होती है, मातरात्मक होती है, क्वांटिटी वाली होती है और लेकिन हमारा विकास कैसा होता है? यह गुडातमक होता है, quality होता है वृदि एक जो होती है निशित समय तक होती है, लेकिन विकास हमारा जीवन परियंत चलता रहता है, हम लोग को ध्यान में रखना है और मानम विर्दि कोसी का भी भाजन से होती है विकास का एक व्यापक छेत्र होता है यह अपने आप में ही व्यापक होता है और देखे विर्दि की एविल एक निश्ट भाग या अंग की दरसाती है व्रिदी का आकलन जो है मातरात्मक होता है लेकिन विकास का आकलन जो है गुड़ात्मक होता है जो बेवीन परिस्थितियों के साथ होता है जैसे व्रिदी की बात करें मातरात्मक कैसे होता है जैसे अगर कोई बालक है उसकी मोटाई बढ़ रही है तो हम लोग पता कर सकते हैं वेट कराके उसको कितना मोटा हुआ है उसकी हाइट बढ़ रही है तो उसकी हाइट हम लोग पता कर सकते हैं कितनी हाइट बढ़ी है तो ये व्रिदिक कैसी हो जाती है मातरात्मक हो जाती है लेकिन विकास आंतरिक जैसे माल लीजे मांसिक परिवर्तन हुआ बच्चा में च्योर हो रहा है और सारी परिवर्तन हुआ तो तीनों परिवर्तन जो होता है उसको मारा विकास दरसाता है